आज हम बनाने जा रहे हैं Kiwi ki Barfi. Kiwi में एंटीऑक्सीडेंट, vitamin C और Fibre की भरपूर मात्रा होती है। साथ ही इसमें इन्फ्लेमेटरी गुण भी पाया जाता है और cholesterol को भी कंट्रोल करने में काफ़ी सहायक है। Kiwi अपने आप में ही काफ़ी टेस्टी सा फ्रूट है और इसकी बर्फ़ी इसके स्वाद को दोगुना कर देती है। Kiwi Barfi बनाने के लिए आप मेरा वीडियो देखें, अगर आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर थ्री पीस Kiwi ली है जिसका वेट 250 ग्राम है। इसी के साथ में 150 ग्राम Sugar, साथ में 100 ग्राम Khova लिया है। इसे मैंने घर पर ही तैयार किया था। आप चाहें तो घर पर बहुत इजीली बना सकते हैं, नहीं तो मार्केट में भी ये बहुत इजीली अवेलेबल होता है। इसी के साथ में वन टीस्पून इलायची पाउडर, 100 ग्राम काजू लिया है और साथ में four drops green food colour. इसमें मैं one table spoon water add करके इसको डाइल्यूट कर रही हूँ। हमें सबसे पहले काजू का पाउडर तैयार करना होगा। इसके लिए मैं काजू को एक मिक्सर ग्राइंडर में ले रही हूँ, जिसकी हेल्प से हम इसका एक फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। जब भी आप मिक्सी की हेल्प लें, आप कुछ सेकंड्स में ही ऑन ऑफ करते रहें। आप कंटिन्यूस लंबे टाइम तक ऑन ना रखें, अदरवाइज काजू बहुत जल्दी गर्म हो जाएँगे और वो जल्दी ही ऑयल छोड़ देगा। अभी आप एक छलनी की हेल्प से इसको छान लें। काजू को मैंने 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था ताकि वो बहुत जल्दी से थोड़े ठंडे हो जाएँ। तो जब हम काजू को ग्राइंड करें तो वो बहुत जल्दी गर्म होकर और जल्दी से ऑयल ना छोड़ें, ताकि हमें ये फाइन पाउडर मिल पाए। अभी आप देखिए काजू का बहुत फाइन पाउडर हमारा तैयार हो गया है। मैंने Khova पहले से तैयार कर रखा था और क्योंकि वो फ्रिज में रखा था तो काफ़ी हार्ड हो चुका है। मैं उसे मिक्सर ग्राइंडर की हेल्प से उसे ग्राइंड कर दूँगी ताकि वो फिर से सॉफ्ट तैयार हो सके। अभी मैं एक टिन को ब्रश की हेल्प से घी से ग्रीस कर रही हूँ ताकि जब भी हम इसमें बर्फ़ी सेट करें तो वो बहुत इजीली इसमें से रिमूव हो सके और वो नीचे बिल्कुल भी स्टिक ना करे। मैंने जो Kiwi ली थी उसका मैंने छिलका हटा दिया था और अभी मैं एक पोटैटो मैशर की हेल्प से इसको मैश कर दूंगी। आप इसको मैश करने के लिए मिक्सी की बिल्कुल भी हेल्प ना लें क्योंकि उससे बिल्कुल जूस निकल आएगा, जबकि हमें इसका जूस नहीं निकालना है, हमें इसे सिंपली मैश करना है। आप देखिए ये बहुत अच्छे से मैश हो चुका है। अभी हमने जो Kiwi को मैश करके तैयार किया था उसको मैं एक फ्राइंग पैन में ले रही हूँ। इसी में 150 ग्राम जो Sugar ली थी उसको भी ऐड कर देंगे और अभी इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और कंटिन्यूस तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि ये Sugar डिसॉल्व ना हो जाए। आप देखिए Sugar बहुत अच्छे से डिसॉल्व हो चुकी है। हम इसे continuous medium to high flame पर पकाएंगे। धीरे धीरे Sugar सिरप बॉईल होने लगेगा और वो काफ़ी थिक होता चला जाएगा।
अभी आप देखिए शुगर सिरप अच्छे से बॉईल होने लग गया और इसमें काफ़ी बबल्स से भी आने लग गए हैं। इट मीन्स कि शुगर सिरप हमारा काफ़ी थिक होता चला जा रहा है। इसका कलर भी काफ़ी डार्क हो चुका है। आप इसे continuous medium to high flame पर रखें, लगभग दो से तीन मिनट में ये काफ़ी थिक हो जाएगा। अभी आप देखिए ये काफ़ी थिक हो चुका है और अभी इस स्टेज पर जो हमने खोआ मिक्सी में ग्राइंड करके सॉफ्ट बना दिया था उसको हम इसी के अंदर ऐड कर देंगे और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप जैसे जैसे खोए को मिक्स करेंगे आप देखेंगे कि Kiwi का कलर फिर से लाइट होने लग रहा है। अभी आप कंटिन्यूस फ्लेम को लो रखें और इसे दो से तीन मिनट तक पकाएं ताकि खोआ बहुत अच्छे से मिक्स भी हो जाए और साथ में खोआ पक भी जाए। आप देखिए खोआ बहुत अच्छे से इसमें मिक्स हो चुका है और अभी इसमें हमने जो काजू का पाउडर तैयार किया था वो भी इसी के अंदर ऐड कर देंगे और इसे भी बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्लेम को आप कंटिन्यूस लो रखें ताकि काजू और खोआ Kiwi के अंदर बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए और इसी के साथ में दो से तीन मिनट तक वो कुक भी हो जाए। अभी हम इसके अंदर वन टीस्पून इलायची पाउडर ऐड कर रहे हैं और इसी के साथ जो फूड कलर हमने डाइल्यूट किया था वो भी इसी के अंदर ऐड कर देंगे। फूड कलर पूरी तरीके से optional है, अगर आपकी इच्छा ना हो तो आप इसमें बिल्कुल भी ऐड ना करें। फूड कलर ऐड करने से इसका कलर थोड़ा सा अच्छा हो जाता है, इसलिए मैं इसे ऐड कर रही हूँ। और अभी इसके अंदर हम लगभग one and half table spoon ghee add कर रहे हैं। घी ऐड करने से एक तो इसमें शाइनिंग आने लग जाएगी और साथ में ये फ्राइंग पैन में बिल्कुल भी स्टिक नहीं करेगा। आप देखिए अभी इसमें बहुत अच्छे से शाइनिंग नज़र आ रही है और ये फ्राइंग पैन में बहुत स्मूथली मूव कर रहा है। अभी लगभग आप दो से तीन मिनट तक पकाएं, आप देखेंगे ये धीरे धीरे काफ़ी थिक होता चला जा रहा है। अभी आप देखिए ये काफ़ी थिक हो चुका है और अभी इस स्टेज पर हम गैस का स्विच ऑफ कर देंगे और इसका ठंडे होने का वेट करेंगे। ठंडे होने के बाद ये थोड़ा सा और ज़्यादा थिक हो जाएगा, लेकिन आप इसे कंटिन्यूस बीच बीच में चलाते रहें। आप देखिए ये काफ़ी थिक हो चुका है और ये ठंडा भी काफ़ी हो चुका है। अगर हम गरम-गरम ही इसे टीन में सेट कर देंगे तो उसके ऊपर एक परत बन जाएगी जो उतनी अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए आप इसको थोड़ा सा ठंडा करने के बाद ही इसको टीन में सेट करें। आप स्पैचुला या स्पून किसी की भी हेल्प ले सकते हैं और इसको इक्वली सेट कर दें।
आप देखिए ये काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। अभी मैं इसके ऊपर कटे हुए बादाम स्प्रिंकल कर रही हूँ। आप चाहें तो कटे हुए पिस्ता भी इसके ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं या फिर आप चांदी का वरक लगाकर भी इसको गार्निश कर सकते हैं। और अभी इसे पाँच से छः घंटे के लिए आप सेट होने के लिए रख दें। अभी लगभग सिक्स आवर्स हो चुके हैं और ये बर्फ़ी काफ़ी अच्छे से सेट हो चुकी है। अभी आप किसी नाइफ़ की हेल्प से इसको पीसेस में कट कर लें। आप अपनी मनपसंद किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। अभी इसमें यूज़ होने वाले Ingredients को हम एक बार फिर से रिकैप कर लेते हैं।